उपचुनाव की तैयारियों में बीजेपी अब पूरी तरीके से जुट गई है। निवाड़ी में CM Shivraj का रोड शो, सीएम जनसभा को संबोधित भी करेंगे। Bhopal से बड़ी खबर सामने आ रही है। उपचुनाव उपचुनाव की तैयारियों में जुटी बीजेपी, निवाड़ी में CM Shivraj का रोड शो। आपको बता दें कि जनसभा को संबोधित भी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे। 20 से 25 किलोमीटर का लंबा ये रोड शो होगा। शब्बीर हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। शब्बीर, उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, बीजेपी ने पूरी तरीके से कमर कस ली है, क्या कुछ जानकारी आपके पास इसको लेकर?
देखिए, उपचुनाव का बिगुल बज चुका है। तमाम जो जमावट है, चाहे कांग्रेस हो या बीजेपी हो, पहले से ही जुटी हुई थी, बैठकों का दौर चल रहा था, लेकिन अब दोनों पार्टियां प्रचार में जुट गई हैं और CM Shivraj सिंह चौहान टीकमगढ़ के निवाड़ी में आज बड़ा रोड शो करने जा रहे हैं। बताया जा रहा है 20 से 25 किलोमीटर लंबा ये रोड शो रहेगा और ये ये रोड शो 6 से 7 गांव को कवर करेगा। इसके अलावा जगह जगह बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने CM Shivraj सिंह चौहान के स्वागत की भी तैयारी कर ली है और बड़ी जनसभा को भी CM Shivraj सिंह चौहान संबोधित करेंगे।
हम्म।
जो चार जगह पर उपचुनाव होना, रेगांव, जोबट और टीकमगढ़, इसके अलावा खंडवा में, तो पृथ्वीपुर ऐसी सीट है जहां पर बीजेपी सबसे कमजोर है, क्योंकि वो कांग्रेस का गढ़ रहा है।
हम्म। बिल्कुल।
बृजेंद्र प्रताप सिंह वहां से, बृजेंद्र प्रताप राठौर वहां से कांग्रेस के विधायक हुआ करते थे, उनका निधन हो गया था।
हम्म।
कांग्रेस की तरफ से जो चीजें निकल कर आ रही, उनके बेटे को टिकट देने की तैयारी की जा रही है, यानी सिंपैथी वोट भी कांग्रेस के साथ जुड़ेगा। इन्हीं तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए बीजेपी को पता है कि पृथ्वीपुर सबसे ज्यादा टफ सीट है उसके लिए, और सबसे पहली सीट भी अगर प्रचार में पहुंचे हैं CM Shivraj सिंह चौहान, कल तारीखों का ऐलान हुआ, आज वो प्रचार में जुट गए हैं और सबसे पहले वो निवाड़ी ही जा रहे हैं। यानी इससे साफ है कि बीजेपी ने सबसे पहले वही सीट चुनी है, बीजेपी संगठन ने वही सीट चुनी है जहां पर वो सबसे कमजोर है, और तमाम जमावट करने की कोशिश की जा रही है कि पक्ष को अपने माहौल में किया जाए, कार्यकर्ताओं में ऊर्जा पैदा की जाए, सरकार की तरफ से जो योजनाएं चलाई जा रही है वो जनता तक पहुंचाई जाए।
हम्म।
कल भी बड़ी बैठक हुई थी सीएम आवास में, तमाम मंत्री वहां पर मौजूद थे। संगठन की तरफ से, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की तरफ से तमाम नेताओं को, तमाम मंत्रियों को निर्देश दे दिए गए हैं कि आप जमीन पर जाएं, सरकार की योजनाएं पहुंचाएं और जुट जाइए, और किसी भी तरह से चुनाव जीतना है, प्रचार करना है और कहीं भी खामी नहीं आना चाहिए, कहीं भी गुटबाजी की बातें सामने आ, नहीं आना चाहिए।
जी।
जिस तरीके से दमोह में आई तो बीजेपी अब सारी जमावट करने की जमावट कर चुकी है और अब प्रचार में जुटती भी नजर आ रही है और उसकी शुरुआत आज से CM शिवराज सिंह चौहान प्रचार का आगाज करने जा रहे हैं निवाड़ी से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन शब्बीर शब्बीर बिल्कुल शब्बीर, लेकिन हम देख रहे हैं कि बीजेपी पूरी तरीके से कमर कसती हुई दिखाई दे रही है, बैठकों का दौर जारी है और साथ ही साथ जमीनी स्तर पर उतरती हुई बीजेपी दिखाई दे रही है, लेकिन कांग्रेस कहीं दिखाई नहीं दे रही है। कारण क्या है? कांग्रेस को हद से ज्यादा भरोसा है, इस वजह से कांग्रेस जनता के बीच में नहीं जा रही है।
देखिए, पीसीसी चीफ कमलनाथ विदेश के दौरे पर हैं। बताया जा रहा है कि उनकी तबीयत खराब है तो उसका इलाज कराने वो गए हैं और ये भी चीज़ सामने आ रही है कि 2 अक्टूबर तक के, के आसपास वो वापस दिल्ली आ जाएंगे और उसके बाद कांग्रेस के अंदर ये कह सकते हैं कि एक्टिव पॉलिटिक्स करती हुई नजर आएगी। अभी फिलहाल कमलनाथ ने कुछ दिन पहले जो बैठक करी थी कांग्रेस के बड़े नेताओं की, ये कह सकते हैं कि उनके कोर ग्रुप की बैठक करी थी जिसके अंदर सज्जन सिंह वर्मा, विजय लक्ष्मी साधो, बाला बच्चन, दिग्विजय सिंह, ये तमाम नेता मौजूद रहे हैं और बैठकें चलती रही है।
हम्म।
लेकिन कांग्रेस की तरफ से ये बयान सामने आ रहे हैं, ये चीजें खुलकर सामने आ रही है कि जो जो चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार है, जो संभावित उम्मीदवार है, कमलनाथ की तरफ से उन्हें पहले से ही निर्देश दे दिए गए थे और वो क्षेत्र में प्रचार भी कर रहे हैं। यानी कांग्रेस का यह कहना है कि वो लोकल स्तर पर प्रचार कर रही है, बड़े नेताओं के भरोसे नहीं है।
हम्म।
और दमोह में हमने ये देखा भी था, कांग्रेस ने लोकल नेताओं पर ज्यादा भरोसा करा था, बूथ पर ज्यादा भरोसा करा था, ना कि बड़े नेताओं का, और उसमें उसको कामयाबी भी हासिल हुई थी।
जी। हम्म।
और कांग्रेस ने पहले ही साफ कर दिया था कि वो दमोह पैटर्न पे ही चुनाव लड़ेगी और यही नतीजा है कि ये कह सकते हैं कि बड़े तौर पे तो ये दिख, नहीं दिख रहा है कि कांग्रेस वहां पर जुटती हुई नजर आ रही, प्रचार में जुटती हुई नजर आ रही, जिस तरीके से हम देख रहे हैं शिवराज सिंह चौहान प्रचार में जुट चुके हैं।
हम्म। बिल्कुल, यानी कि कह सकते हैं कि जो दमोह वाला मॉडल है वो कांग्रेस इस बार उपचुनाव में लेकर चलेगी, लेकिन हम देखकर चल रहे हैं कि इस बार संख्याओं का सवाल नहीं है, साख का सवाल इस बार बनता हुआ दिखाई दे रहा है और पुरजोर तरीके से कोशिश जो है दोनों ही पार्टियां करती हुई दिखाई दे रही हैं। बहुत शुक्रिया आपका शब्बीर जुड़ने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए।